Brought to you by Bank of Maharashtra.
Bank of Maharashtra ने अपने होम लोन पर ब्याज दर घटाकर अब कर दिया है केवल 8.35 परसेंट वो भी जीरो प्रोसेसिंग फी पर।
नमस्ते, मैं हूं निखिल और आप देख रहे हैं हमारी खास पेशकश 24 का budget. मोदी सरकार ने 2024 के लिए अपना अंतरिम budget अब जनता के सामने रख दिया है। हर क्वार्टर से इस पे लोग अपनी अपनी टिप्पणियां रख रहे हैं। बहुत सारे लोग इस बात में इंटरेस्टेड हैं कि share market ने जिस तरह से budget को रिएक्ट किया है उसे कैसा देखा जाए, क्या ये समय सही रहेगा इन्वेस्ट करने के लिए या फिर जो अपनी होल्डिंग्स हैं उनको बनाए रखने के लिए कम करना है, ज़्यादा करना है। बहुत सारे यंग इन्वेस्टर्स हैं जिनके पास में अब वो मौका है, अब वो धन है जिसको वो इन्वेस्ट करना चाहते हैं, क्या उनके लिए ये टाइम सही है और उनके लिए budget किस तरह के संकेत लेकर के आया है, ये सारी चीज़ें हम समझेंगे डॉक्टर रवि सिंह से। आप डीआरएस फिनवेस्ट नाम से एक संस्था चलाते हैं, सेबी का आपके पास में रजिस्ट्रेशन है। और सर, पहली चीज़ हम यही समझना चाहते हैं बिफोर गोइंग टू budget, हमने ये देखा है कि सोशल मीडिया का जब से उठान हुआ है, हमने हमने बहुत सारे इन्फ्लुएंसर्स को देखा है जो कि स्टॉक्स के लिए एडवाइस लोगों को करते हैं और बहुत सारे लोग उन उस एडवाइस को मानते भी हैं, इन्वेस्ट करते हैं। लेकिन लेटली हमने देखा है कि काफ़ी तगड़ा क्लैम्प डाउन आया है सेबी की तरफ से और और जो बाकी लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज हैं उनकी तरफ से इस प्रैक्टिस को डिस्करेज किया गया है। हम ये जो वीडियो प्रेजेंटेशन बना रहे हैं ये भी सोशल मीडिया के माध्यम से ही हमारे व्यूअर्स तक पहुंचने वाला है। हम सबसे पहले एट the outset यही समझना चाहते हैं कि कौन लोग क्वालिफाइड माने जाते हैं जो share market में ख़रीद की जाए या बिक्री की जाए, उस बारे में सलाह देने के लिए अधिकृत कौन होता है भारत के कानून के हिसाब से?
देखिए, आपने कई क्वेश्चन एक साथ पूछे हैं, तो सबसे पहले मैं सोशल मीडिया का आंसर कर देता हूं कि सोशल मीडिया पे देखिए, आज Lallantop एक स्टेज पर पहुंच चुका है और आपका Lallantop का कोई पर्सनल इंटरेस्ट नहीं है किसी भी share को मैनिपुलेट करने का या फिर आपको स्पेशली कोई पर्सनल कमाई करने का शौक नहीं है।
जी। जी।
ये सारी चीज़ें सोशल मीडिया पे आजकल टुकड़ों के तरीके बिक रही हैं। लोग Twitter, Facebook और Instagram के हैंडल से स्टॉक के रिकमेंडेशन ऐसे दे रहे हैं जैसे लग रहा वो सब्जियां बेच रहे हो, और उसके चक्कर में कहीं ना कहीं से इन्वेस्टर फंस जाता है। जैसे कि आपने चिट चिट फंड वाली जो स्कीम्स देखी हैं जिसमें कि आप 10 इन्वेस्टर 50 इन्वेस्टर को आप इकट्ठा कर लीजिए, उनसे फीस चार्ज कर लीजिए, आपका खर्चा चल जाता है, लेकिन उन 50 इन्वेस्टर का क्या? तो सरकार ने इसके लिए सेबी ने एक कदम उठाया और उन्होंने कहा कि जो भी इस तरीके के रिकमेंडेशन देना चाहते हैं उनको सेबी के अंडर में रजिस्ट्रेशन कराना पड़ेगा। और आम आदमियों को भी एक वहाँ पर क्लियरिटी मिलती है कि जो सेबी रजिस्टर्ड आर आई ए हैं, आर ए हैं, उनके यानी कि रिसर्च एनालिस्ट हैं या फिर फाइनेंशियल एडवाइज़र हैं, उनके एक ऑथेंटिकेशन प्रूफ होता है कि वो आपके साथ फ्रॉड नहीं कर सकते। क्यों नहीं कर सकते, उसके पीछे का बहुत बड़ा रीज़न है, क्योंकि आपकी ऑडिट रिपोर्ट, आपके कंप्लायंसेस की रिपोर्ट और आप जो बोल रहे हैं उसके सारे रिकॉर्ड सेबी में जाते हैं। तो आप इस तरीके की चीज़ों को, कॉन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की चीज़ों को नहीं करना चाहेंगे। और जब ये चीज़ें कंट्रोल अगर सरकार करती है तो कहीं ना कहीं से वो चीज़ ऑथेंटिकेट हो जाती है कि आप उसमें कोई चीटिंग बेईमानी नहीं कर रहे हैं। इसलिए ये ज़्यादा ज़रूरी है कि आप कभी भी जब share market का पहला कदम रखें या जितने भी आप यूट्यूब या मैं अब Lallantop एक इतना बड़ा ब्रांड है, इतना बड़ा है कि उनका पर्सनल इंटरेस्ट नहीं, वो एक प्लेटफॉर्म दे रहे हैं जिसमें कि आप अपनी बात कर सकते हैं।
हम्म। जी।
इस टाइप के अगर प्लेटफॉर्म है तो आप उसको फॉलो कर सकते हैं, नहीं तो सबसे बढ़िया आप जिस भी यूट्यूब चैनल को फॉलो करते हैं, जिस भी इन्फ्लुएंसर को फॉलो करते हैं, जाकर चेक करिए। और ये ओपन इन्फॉर्मेशन है कि सेबी रजिस्ट्रेशन है या नहीं है, आपको वहीं रियलिटी पता चल जाएगी।
तो आपका सेबी रजिस्ट्रेशन है। हम ये जानना चाहते हैं कि आपकी राय में आपने budget स्पीच देखा है, जो interim budget आया है, जो उसमें तमाम एलोकेशंस हुए हैं, उसको लेके आपका पहला रिएक्शन क्या था? और जो stock market ने जिस तरह से रिएक्ट किया, हमें एक छोटा सा ब्लिप दिखा, थोड़ा सा वो चढ़ा, उसके बाद वो मोर और लेस जो खबर है मार्केट में पेटीएम को लेकर के उसी से ज़्यादा मोटिवेटेड है। हमने बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देखा नहीं है। जनरली interim budget में ऐसा होता भी नहीं। आज के रिएक्शन को आप कैसे देख रहे हैं?
देखिए, आज का budget जो है वो बहुत नपा तुला budget था। आज आप मार्केट में इंपैक्ट इसलिए नहीं देख पाए, सबसे बड़ी बात है कि अगर मार्केट budget के दिन इंपैक्ट नहीं दे रहा है तो इसका मतलब नेगेटिव तो कुछ नहीं है, तो आप नेगेटिविटी से दूर हो गए।
हम्म।
दूसरा, पॉजिटिविटी के लिए क्या है, तो आपने तीन दिन पहले से मार्केट में छोटे मोटे स्टॉक्स से बड़े स्टॉक्स यानी मिड कैप और स्मॉल कैप देखे जाएं तो 20 परसेंट की ज़्यादा रैली दिखा चुके, लार्ज कैप ने 5 परसेंट की रैली दिखा दी।
जी।
मैं एक दिग्गज स्टॉक की बात करता हूं, मारुति, जो कि आज टॉप गेनर रहा, आप उस स्टॉक को देखिए, उसमें एक अच्छी खासी तेजी रही। यानी कि मार्केट अपने फंडामेंटल पे और budget के साथ कोई नेगेटिव चीजें ना होने के साथ में यहाँ पर ग्रो कर रहा है। तो stock market में कोई पैनिक नहीं है और मुझे ऐसा लगता है कि budget को लेकर के जो एक्सपेक्टेशन बनाई गई थी उनके आसपास budget मार्केट है, इसी वजह से वो रिएक्शन आपको budget में के, के बाद नहीं देखने को मिला।
कौन से सेक्टर्स ने गेन किया है सर? अगर आप एक एक इन जनरल आप एक असेसमेंट देना चाहें जो budget स्पीच आया है उसके बाद।
देखिए, budget तीन तरी तीन पॉइंट इंपॉर्टेंट थे।
जी।
पहला था कि उन्होंने ग्रोथ स्ट्रक्चर की बात की, दूसरा था उन्होंने बूस्ट किया यहाँ पर कंजप्शन को, और तीसरा था कि इंफ्रास्ट्रक्चर डेवलपमेंट के लिए उन्होंने बड़े अनाउंसमेंट करी जिसमें आपने सेवन टाइम्स वन और अगर दो और कैलकुलेशन करें तो ग्यारह टाइम वन नंबर्स को इनपुट किया गया। तो वो पूरा का पूरा जो स्ट्रक्चर है वो इंफ्रास्ट्रक्चर सेक्टर को बूस्ट करेगा, रेलवे काउंटर को बूस्ट करेगा, हमारे पीएसयूज को बूस्ट करेगा, बैंकिंग काउंटर को बूस्ट करेगा। तो ये चार ऐसे सेक्टर हैं जिनके की स्टॉक आपको ग्रो करते हुए नजर आएंगे और वो इम्पैक्ट अभी यहाँ से स्टार्ट होना शुरू हो गया।
हम्म। सर, जिस तरह से share market ने रिएक्ट किया है, क्या ये सही टाइम होगा जो यंग इन्वेस्टर्स हैं उनके लिए मार्केट में एंट्री का, और they should wait?
देखिए, मैं आपको एक इसमें एक चीज़ बताना चाहूँगा। हम्म। आपने हमेशा कहानियाँ सुनी होंगी कि 1992 में इन्फोसिस में किसी ने हम्म। कुछ share खरीद लिए, वो आज करोड़पति है। ये कहानी आज भी है। अगर आज आप 30 साल के लिए इन्वेस्टमेंट करेंगे और लार्ज कैप के स्टॉक्स को चूज करेंगे तो आप भी आगे 30 साल बाद करोड़पति होंगे और आपकी कहानियाँ लोगों को सुनाई जाएँगी। तो इसलिए मार्केट में कोई सही टाइम या कोई रॉन्ग टाइम नहीं होता। आप जब तैयार हैं, जब आपके पास सेविंग है, आप मार्केट में धीरे धीरे करके स्ट्रैटेजी बनाकर निवेश करें, सही स्टॉक्स को चूज करें और इसके लिए आप सही फाइनेंशियल एडवाइजर को लें, तो मुझे ऐसा लगता है कि मार्केट में वो अपॉर्चुनिटी दिखाई देगी। अब इस समय करंट हालात में अगर देखें तो जरूर इंडेक्स स्पेसिफिक नहीं, लेकिन स्टॉक स्पेसिफिक या सेक्टर, जिन चार सेक्टर की बात करिए उनमें एक अच्छी ग्रोथ दिखाई दे रही है। और आज आप अगर निवेश में डर रहे हैं तो आप सौ रुपए में से आप दस से बीस रुपए का निवेश आज करें तो आपको शुरुआत होगी, शुरुआत होगी तो सब अच्छा होगा।
सर, interim budget हमारे सामने है, लेकिन इस साल एक पूरक budget भी आएगा जो कि फुल budget होगा जब नई सरकार आ जाएगी। उससे पहले क्या हम कोई बड़ा चेंज stock market में देख सकते हैं?
देखिए, इंपॉर्टेंट है, आपने बहुत इंपॉर्टेंट सवाल पूछा, इसलिए कि मार्केट में अभी करेक्शन ड्यू है। ड्यू करेक्शन इसलिए कहा जाता है क्योंकि इलेक्शन हमारे यहाँ का एक बड़ा इवेंट है और उससे पहले मार्केट से काफ़ी हद तक पैसा निकलता भी है, नए इन्वेस्टर आते भी हैं, तो वो एक वोलेटिलिटी, वो एक उतार और चढ़ाव अभी बाकी है। और जो चूंकि आप जुलाई तक जो है वो दूसरा budget पेश होने की संभावना होगी, नई सरकार बनाई बन, बनेगी, भले कितनी भी एक्सपेक्टेशन हो, लेकिन एक बार मार्केट में एक डिप जरूर बनता है, नए इन्वेस्टर को मौका जरूर मिलेगा वहां पर इन्वेस्ट करने का।
आ, सर, हमने <coughs> माफ़ कीजिए, स्टॉक मार्केट्स में हम बात कर रहे हैं और हम बिना पेटीएम की बात किए आगे नहीं जा सकते हैं। जो रेगुलेटर्स हैं हिंदुस्तान के, उन्होंने पेटीएम को लेकर के कुछ बातें कही हैं, जिसके बाद से जो पेटीएम पेमेंट्स बैंक को लेकर के लोगों में कई सारी चिंताएं हैं, कुछ डेडलाइंस लोगों के सामने आ गई हैं। आज हमने देखा कि स्टॉक काफ़ी क्रैश भी किया है। अब उसका एक कारण तो ये हुआ जो रेगुलेटर्स ने कहा है, आप उस पर अपनी टिप्पणी कीजिएगा कि आपको कितना सही या गलत लगा, वन। और टू, हम ये भी जानना चाहते हैं कि जो इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज हैं उन्होंने भी अपने अपने प्रोजेक्शंस दिए करेक्शन के पेटीएम में, और हमने देखा है कि उनके प्रोजेक्शंस आने के बाद में वो और डिप किया, तो उस बारे में आप क्या मानते हैं?
देखिए, सबसे बड़ी बात है कि किसी भी कंपनी के ऊपर जब सर्विलेंस, टैक्स या इनकम टैक्स की रेट या कुछ इस टाइप की एक्टिविटी होती है तो उसमें एक गिरावट का ट्रेंड देखने को मिलता है। आपके सामने एग्जाम्पल है, येस बैंक एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल रहा, पीएनबी में एक बहुत बड़ा एग्जाम्पल दिखा। लेकिन जब ऐसे हालात हो तो सबसे पहले इन्वेस्टर को दूर भागना चाहिए और ये हालात इसलिए स्टेप उठाने चाहिए क्योंकि आप इस कंट्रोवर्सी में बिल्कुल ना फंसें। यानी एक इन्वेस्टर के नज़रिए से इस तरीके की कंट्रोवर्सी में फंसना उसके लिए काफ़ी नुकसानदेह हो सकता है, पहला। दूसरा, अब stock market में इस समय अगर सिचुएशन देखी जाए, जो उनकी इनकम सोर्स है, अभी हालांकि कंपनी लॉस में ही है और पिछले कई क्वार्टर से लॉस ही दिखा रही है, लॉस से भी थोड़ा सा कम लॉस होता है तो share बढ़ जाता है, लेकिन लॉस जिस तरीके से अभी इंक्रीज हो रहे थे उसको लेकर के तो एक संभावना, एक चिंता वहां पर थी ही।
लेकिन जब कंप्लायंस आप कंप्लीट नहीं करते और सरकार जब कोई ऐसे स्टेप उठाती है या रेगुलेटर बॉडी जब ऐसे स्टेप उठाती है तो उसका इम्पैक्ट और नेगेटिव देखने को मिल सकता है। तो इस तरीके से जब स्टॉक में निगेटिविटी हो, जो कोर बिजनेस है उस पर अगर कहीं ना कहीं से अगर पॉइंट किया जाए तो उसका इम्पैक्ट इन्वेस्टर के लिए बहुत नेगेटिव होता है। तो यहाँ पर अभी पेटीएम के स्टॉक्स में आपको एक बड़ी गिरावट अभी और दिख सकती है। आज 20 परसेंट गिरा है, लेकिन आने वाले समय में ये गिरावट और इससे ज़्यादा गहरा सकती है। तो बेटर है कि फ्रेश निवेश करने की तो बिल्कुल ना सोचें। हाँ, अगर आप ये सोच रहे हैं कि आप उसे निकल सकते हैं, बच सकते हैं, तो कोशिश करें एक बार को अपने पोर्टफोलियो को स्विच करने की।
<coughs> सर, जो इंटरनेशनल, एक तो ये कारण जो आपने बताया कि रेगुलेटर्स का जो जब माइक्रोस्कोप के नीचे कंपनी आ जाती है तो फिर इन्वेस्टर्स थोड़े से घबराने लगते हैं। इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज ने भी अपनी अपनी राय रखी है उनके स्टॉक के प्राइस को लेकर के, और उन्होंने अपने प्रोजेक्शंस भी दिए हैं करेक्शन के। आ, क्या उस वजह से गिर रहा है या फिर रेगुलेटर की वजह से उन्होंने अपना, मतलब मैं जानना चाहता हूँ कॉज और इफेक्ट में कौन आगे और पीछे हो रहा है, जो इंटरनेशनल रेटिंग एजेंसीज ने जो राय रखी है पेटीएम पेमेंट्स बैंक को लेकर।
देखिए, दोनों चीज़ें एक साथ होना वो स्टॉक के लिए ज़्यादा नेगेटिव होता है। और सबसे बड़ी बात है कि हम जिस तरीके की रेटिंग एजेंसीज या रेटिंग रिपोर्ट्स को फॉलो करते हैं, जैसे फैक्टसेट, S and P global, Fitch, इन सब की रेटिंग्स की एक इंपॉर्टेंस है। अगर वो यहाँ पर इस तरीके के टारगेट देती हैं तो कहीं ना कहीं से खतरा और बढ़ जाता है। चूंकि ये एक ऐसा स्टॉक है जिसमें एफ I Is का भी इन्वेस्टमेंट है, तो एफ I Is खास तौर से उस रिपोर्ट को फॉलो करते हैं अपने इन्वेस्टमेंट को जो है वो एडजस्ट करने के लिए, तो उसका भी एक इम्पैक्ट है। और डोमेस्टिक लेवल पे भी आप लोगों के चैनल के माध्यम से लोगों को जानकारी मिलती है, तो वो भी सही स्टेप उठा पाते हैं। और ऐसे जब चेन रिएक्शन क्रिएट होता है तो उसकी वजह से भी मार्केट में गिरावट या स्टॉक में गिरावट आपको दिख सकती है।
आखिरी सवाल हमारा ये होने वाला है सर, पेटीएम को लेकर ही है कि क्या अब जब रेगुलेटर्स ने अपनी बात कह दी है, is there a way out for Paytm? क्या वो अब can they get their act together और उसके बाद क्या चीज़ ये चीज़ स्टेबलाइज हो सकती है या फिर अभी बात हाथ से निकलती जा रही है?
देखिए, जिस हिसाब से जो उनकी जो जिस हिसाब से नोट उनके लिए दिया गया है, जो कंप्लायंस इश्यूज़ की बात की गई है और जिस तरीके से रिस्ट्रिक्शन लगाई गई है, ये नया नहीं है। इससे पहले भी एक बार ऐसा हो चुका है और जिस पे कि थोड़े एक्शन लिए गए थे और कुछ दिन के लिए उनके नए अकाउंट ओपन करने पे रोक लगाई गई थी। तो इसका मतलब है कि ये सिलसिलेवार में ये गलती कंपनी कहीं ना कहीं से कर रही है और इस वजह से इस तरीके की संभावना यहाँ पर बन पाई है। तो मुझे ऐसा लगता है कि आम इन्वेस्टर के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको अभी थोड़ी दूरी बनानी चाहिए। अगर आप ये सोच रहे हैं कि बहुत करेक्शन आ गया, मैं यहाँ पर खरीद लूँ, तो आपका पैसा काफ़ी रिस्क में है। तो मुझे लगता है इस टाइप के स्टॉक्स में अगर फ्रेश इन्वेस्टमेंट की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा अवॉइड रखना चाहिए।
बहुत बहुत शुक्रिया सर हमसे बात करने के लिए। आज आपके लिए भी काफ़ी बिजी दिन था, उसमें से आपने Lallantop के दर्शकों के लिए वक्त निकाला, उसके लिए आपका शुक्रिया। और शुक्रिया हमारे दर्शकों का भी जो लगातार 24 के budget की हमारे साथ तमाम वीडियो प्रेजेंटेशंस देख रहे हैं। ये आखिरी वीडियो नहीं है, इसके बाद भी और इससे पहले भी हमने खूब सारी तैयारी की है, बहुत सारी टेक्स्ट रिपोर्ट्स हमारी हैं जो आप वेबसाइट पर जाके पढ़ेंगे और हमारे वीडियो प्रेजेंटेशंस तो आप यूट्यूब पर देखे रहें। देखते रहिए The Lallantop.